दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल का बटन जरूर दबाएं पाकिस्तान का हतियारों का सबसे बड़ा काला बाजार है चुराई हुए हतियार तो यहां मिलते ही हैं लेकिन हाथ के काम की यहां ज्यादा मांग है रूस की एक के 47 हो या बुलगारिया की MP5 सब यहां बनती हैं वो भी कबाड में उठाए गई मेटल से दर्रा आदम खेल में कुछ लोग इन मसूर अतियारों की हूबहू नकल करने में माहिर हैं यहां पर MP5 गन महज 7,000 पाकिस्तानी रुपे में मिल जाती है भारती मुद्रा में इसकी कीमत होई करीब 4,000 रुपे इसी तरह 1,47 गन या 13,000 पाकिस्तानी रुपे यानी 7,8,000 भारती रुपे में मिल जाती है बेचने वाले इनके टेस्ट फायर करके भी दखाते हैं ग्राग को पूरी तसल्ली के बाद ही वो कुछ बेचते हैं इन हतियार बनाने वालों का धावा है कि इनके कारीगर इतने कुसल हैं कि उन्हें कोई भी हतियार दिखा दें वो उसकी हूबहू नकल कर देंगे हतियार बनाने के लिए ये लोग स्क्रेप यार्ड से मैटल उठाते हैं यह एक्सर पराने समुद्री जाजों का कवाड होता है जिसे इस काम के लिए इस्तमाल किया जाता है आसपास के इलाकों में रहने वालों को भी कोई परेशानी नहीं है क्योंकि इलाका पस्तून भहुल है और पस्तून परवारों में जमानों से हतियार रखने का चलन रहा है एक जमाना ऐसा भी था जब इस बजार में हर अवेद चीज मिल जाती थी फिर चाहे चोरी की गाड़ी हो या फिर फ़रजी डिगरी 1980 के दसक में यह बजार काफी फाला फूला अफगानिस्तान से सीमया पार कर मुजाहिद दिन यहां आ जाया करते थे और सोबियत संग के खिलाब जंग के लिए यहीं से हतियार खरीदा करते थे बाद में इस जगे पर पाकिस्तान तालिबान का कबजा रहा अब पिछले कुछ वक्त से हालात बदले हैं सरकार धीरे धीरे इस अलाके पर नियंतरन करने की कोशिस में लगी हुई है दुकांदार बताते हैं कि कभी यहां 7000 से भी ज़्यादा दुकाने हुआ करती थी आज आदी भी नहीं बच्ची हैं सरकार की सकती की वज़े से मांग कम हुई है सहर के भार नाके लगा दिये गए हैं जगजग़ लोगों को रोप कर तलासी ली जाती है ऐसे में अब दर्रा आदम खेल से हत्यारों को बाहर ले जाना मुश्किल हो गया है अगर आपको भी हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और सेर करना ना भूले हमारे इसी तरह के और भी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें इसके लिए वीडियो के नीचे दिये हुए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें